आप सभी को फिर से मेरा नमस्कार आज हम देखेंगे कि हम प्यास को कैसे बारी किसे काटा जाएगा जैसे हम देखते हैं कि कई सारी रेसिपीज में हमें होती बारी किसे कटिफे प्यास चाइए होते हैं तो हम कैसे काटेंगे तो हमने यहाँ एक प्यास इसे पील करके इसका छिलका निकालकर और इसे धोकर रखा हुआ है और एक थार वाला चाकू रखा हुआ हमने इसे दो हिस्से कर दिया है अब हम इसे इकल सेक्षिन में काटेंगे हमने इसे लंबाई से चार हिस्सों में काट दिया है अब हम इसे पतला पतला काटने कोशिश करके कैसे काटते हैं आप देखेगा हम कोई शेफ की तरह नहीं करेंगे नॉमली ध्यान रखिए काटते वक्त प्यास जब आप काटेंगे तो बहुत ही थोड़ी थोड़ी दूर में काटेगा धार वाला चाकुल रीजेगा धीरे धीरे काटेगा जलबाजी कोई ज़रोत नहीं है जब आप जब आप आप जब आप काटेंगे भाज जब आप जब आप तो बिलकुल इसे तह से तरह से आपने जब आप जब आपाटते हैं चार हिस्सों में लंबाई से ने से कात गया है अब हम इसे पतला पतला बारीक बारीक इसे काते हुए आराम से काते हुए आप देख रहे हैं वह छोटा छोटा काट रही हुए आप इसे इसे भी पतला कर सकते हैं जो लंबाई जो हमने चार हिस्सों में काटी है आप उसे कम करके अपने हिसाब से जितना आपको पतला चाहिए उतना कर सकते हैं बस ध्यान रहे कि चाकू धाल वाली हो जिससे आपके प्यास सही तरीके से कट सकें और हमारी प्यास तयार है उमीद करती हूँ आपको ये टूटोरिल बहुत पसंद आया अगली बार हम कुछ और नया ली करांगे धन्यवाद करते हैं